नुश्का दोस्तों आज हम लोग सिखेंगे एक त्रिफलोग आईसी से हम लोग इन्वेटर बनाएंगे जिया तो हम लोग एक त्रिफलोग आईसी से किस पकर से इन्वेटर बनाके लाइट भी हम लोग कर सकते हैं फैन भी हम लोग कर सकते हैं तो वो किस पकर से बनते हैं और रोबोटिक्स कांथी में आप लोगोगा स्वाले थे यह जो बॉक्स देख रहे है इसके अंदर हमने त्रिफल वाइची से एक इन्वेटर बनाया है ठीक है तो अभी देखिए इसका जो हम लोग लगाएंगे यह जो कैबल है यह बैटरी का कैबल है हम लोग 12 इसमें जब से एसी निकलेगा तो हम लोग इसमें 100 वाट का एक बाल्फ जलाएंगे तो अभी हम लोग यह जो बैटरी अब देख रहे है यह इस बैटरी को हम लोग लगाएंगे यह 12 बोल्ट का बैटरी है तो इसको हम लोग अभी लगा के दिखाएंगे अभी तो अभी माइनस पर पॉजरिप पर पॉजरिप लगाएंगे लगाने के बाद अभी देखिए यह जो अभी इसमें पोल्टिस आ गया है तो अभी यह आफ है तो यह जो आप देख रहे हैं यह 100 वाट का एक बाल्प है तो इसको अभी हम लोग जलाएंगे जब भी इसके अंदर हम लोग इसको यह कैबल तो डालने के बाद तो आप लोग देख सकते हैं यह ग्लू कर रहे है और बहुत ही अच्छे से यह ग्लू कर रहे है तो हम लोग इस 12 बुल्ट से यह जो बाल्प 100 वाट का बाल्प 55 AC से हमने इसको बनाया है और इसका AC आउटपुट 100 वाट दे रहा है तो देख सकते हैं आप लोग यह ग्लू कर रहे है बहुत ही अच्छे से यह ग्लू कर रहे है तो यह जो आप सार्किट देख रहे हैं यह सार्किट किस पकर से बनाया है हमने तो चलिए देखते हैं देख सकते हैं आप लोग यह जो सार्किट अब देख रहे हैं इस पर हमने एक त्रिफल वाईसी लगया है और कुछ कॉंपोन लगया है तो इस सार्किट को बेस करके हमने यह प्रोजिक्ट बनाया है तो यह किस पकर से काम करते हैं यहाँ पर देखिए फाइब बोल्स से बारा बोल तक आप इस पर पॉजिटिव इंपूट दे सकते हैं तो यहाँ पर हमने फोर सेबन डबल जरो ज जो इसका जो जो सब्सक्रीड खर रिव कर दिए सब्सक्रीच नमबर को एक वह फंद ऌंross कर दिया औस सब्सक्रीफ है उसका जो फंत्र का रेश्ठालय खर दिया और सब्सक्राइब इसका जो आपक चनल लगाया है इसके फ्रेक्वेंशन के अंदर इसका जो आउट पूट है तीन नम्बर का उसमें से ओनाफ ओनाफ फ्रेक्वेंशन सी ऐसा आयेगा। तो आने के पाद अभी देखिए on-off on-off क्या है मतलब positive or negative वैसे यह output देगा तो देने से एक बार यहाँ पर देखिए BC 5.7 का एक transition लगाया है जो कि इसका base positive से चलता है तो क्या होगा 10 kilo ohms का एक resistance होके positive इसमें आएगा तो जब भी इसमें positive मिलेगा तभी यह on होगा ठीक है इसमें connection आएगा और यहाँ पर 2.7 kilo ohms का एक resistance लगा दिया ताकि जब भी इस negative हो तो इसका negative का connection मिल जाए इसको और तुरंत off हो जाए ठीक है और इसका जो जब भी इसमें negative आएगा तो देखिए negative आने से यह mosfet active होगा ठीक है 440 था चा होने के बाद इसमें से voltage गुज़ेगा और जब यह activity होगा तो इसमें से जो negative आएगा आने के बद यह active होगा तो क्या होगा? एक बार यह चलेगा, एक बार यह चलेगा, ऐसे गर कि frequency चलेगा, चलने के बाद इसका जो voltage है, वोह देखे, पॉसरी विवी अथा का आएगा आके, यहा से coil होके, एक बार इसमें से ground होजाएगा, और एक बार इसमें से ground होगा, तो इसमें एक frequency generated होगा, up and down, up से साइक्यल होगा ठीक होनके बाद इसका जो जो आउटपूट है इसमें से हम लोग को एसी का पोल्टीज मिले गठीक है यह पर दो मिलेगा आपको और फिप्टी हर्च का जो आउटपूट मिलेगा तो यह सरकीट से काम करते हैं आई अभी इस सरकीट को हम लोग प्रेक्टिकली बना कर देखते हैं करते हैं झाल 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 झाल